नमस्कार दोस्तों, आपने देखा होगा कि हम अक्सर अपने ब्लॉग पर समय समय पर महान प्रेम कहानी और सच्ची प्रेम कहानियाँ लिखते रहते हैं, लेकिन यह प्रेम कहानी कुछ खास है। यह कहानी इसलिए खास है क्योंकि इस कहानी में कुछ अलग है, कुछ नया है। इस कहानी का नाम है Pyar ki kahani। इस प्रेम कहानी में प्रेम का एक उदाहरण है जो गरीबी और अमीरी को मिटाता है, जो आज की दुनिया में बहुत कम है। मुझे उम्मीद है कि आपको यह Pyar ki kahani पसंद आएगी। अगर आपको यह Pyar ki kahani पसंद आती है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताना कि आपको ये कहानी कैसी लगी। एक अमीर लड़का था, उसे एक गरीब किसान की लड़की से प्यार हो गया। लड़की बहुत समझदार थी। एक दिन जब लड़के ने लड़की से कहा कि वह उससे प्यार करता है और उससे शादी करना चाहता है, तो लड़की ने कुछ सोचने के बाद लड़के से शादी करने से इनकार कर दिया, क्योंकि उसका गरीब परिवार से रिश्ता था। लेकिन कुछ समय बाद जब लड़के को इस बारे में पता चला तो उसने लड़की के माता-पिता से बात की और लड़की को समझाया। उस लड़की को समझने के लिए काफ़ी समझाने के बाद दोनों ने शादी कर ली। शादी के बाद लड़का उसे बहुत प्यार करता था। दोनों की शादी बहुत अच्छी रही। लेकिन कुछ महीनों बाद लड़की को त्वचा रोग हो गया, जिसके कारण वह अपनी खूबसूरती को खोने लगी। अब लड़की डरने लगी थी कि उसकी सुंदरता कम होने के कारण उसका पति उसे छोड़ न दे। लड़की उस त्वचा रोग की ठीक करने के लिए हर संभव प्रयास कर रही थी। समय बीत रहा था और लड़की की सुंदरता धीरे धीरे कम हो रही थी। एक दिन लड़का एक शहर से दूर शहर गया। जब लड़का वहां से वापस आ रहा था तो रास्ते में एक कार के साथ उसका एक्सीडेंट हो गया। उस दुर्घटना के दौरान लड़के की आंखें चली गई। इस दुर्घटना के कुछ समय बाद उसका जीवन फिर से सामान्य और खुशहाल होने लगा। चर्म रोग के कारण वो लड़की दिन प्रतिदिन कमजोर और बदसूरत होती गई, लेकिन पति के अंधे होने के कारण उसकी शादी अच्छी चल रही थी। दिखाई न देने के कारण लड़का उससे पहले की तरह प्यार करता रहा। कुछ साल बाद बीमारी के कारण लड़की की मौत हो गई। पत्नी की मृत्यु के बाद लड़का घर में दुखी हो गया और वह शहर छोड़ने वाला था। तभी उनके पड़ोसी ने उन्हें यह कहते हुए दिलासा दिया, अब तुम अपनी पत्नी के बिना अकेले रहोगे। वह तुम्हारी बहुत देखभाल करती थी। अब तुम्हारा जीवन अंधेरे में है, कैसे बीतेगा? तब लड़के ने अपने पड़ोसी की ओर देखा और गहरी सांस लेते हुए कहा, मैं कभी अंधा नहीं था, लेकिन मैं अंधा होने का नाटक करता था। यह सोचकर कि मेरी पत्नी अपनी बीमारी और कुरूपता के कारण ऐसा महसूस नहीं करेगी कि मैं उससे प्यार नहीं करता, इसलिए मैं बिना कुछ कहे अपनी पत्नी की खुशी के लिए इतने समय तक अंधा बना रहा। यह सुनकर पड़ोसी की आंखों में आंसू आ गए और लड़का वहां से उठकर चला गया। ये वक्त गुजर रहा है, ये वक्त गुजर रहा है, कुछ पल तुम भी चुरा लो, कब तक अकेले रहोगे मेरी मानो, तुम भी किसी से दिल लगा लो, तुम भी किसी से दिल लगा लो। धन्यवाद।